Hello everyone, my name is Chandan Singh. So guys, spoken English का सीरीज है। कई लोगों को अपनी रूटीन बोलने में प्रॉब्लम होती है, या अगर उन्हें अपने मम्मी पापा, भाई बहन, वाइफ, बेटे बेटी के बारे में अगर कुछ बोलना हो, उसकी रूटीन बोलनी हो तो प्रॉब्लम होती है। यानी कि इस वीडियो में आप सीखेंगे कि अपनी जो daily routine है उसे कैसे बोले, और अगर कोई थर्ड पर्सन व्यक्ति है, कोई भी सिंगुलर हो या प्लूरल हो, उसके बारे में आप कैसे उसकी रूटीन बोलेंगे, वही हमें देखना है गाइस। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले बात करेंगे कि आप अपने बारे में बोलना चाहते हैं कि आप सुबह से लेकर रात को सोने तक आप क्या-क्या करते हैं। जो जो आप करते हैं वो आपको एक्शन पता होना चाहिए, उसका वर्ड आपको पता होना चाहिए। तो स्टार्ट करते हैं सुबह उठने से। तो उठने के लिए आप गेटअप का इस्तेमाल करते हैं। थोड़ा सा मैं आपको बता दूं कि वैसे हम वेकअप कहते हैं, लेकिन वेकअप का मतलब होता है आंखें खोलना, जगना। यानी कि आपकी आंखें खुल गई वो वेकअप है। लेकिन हो सकता है कि आप बिस्तर में ही हैं 10 मिनट 15 मिनट। जब आप बिस्तर से उठकर बाहर निकल जाते हैं तब हम गेटअप का इस्तेमाल करते हैं। तो इसलिए ज्यादातर daily routine बोलने में गेटअप का ही आपको इस्तेमाल मिलेगा। तो वेकअप मैं रहने देता हूं, गेटअप से काम करते हैं। तो जब आप उठते हैं तो गेटअप हो गया। अब गेटअप के बाद आता है कि आप फ्रेश होते हैं। तो प्रॉब्लम यह है कि कई लोग पूरा गिनवाएंगे कि मैं बाथरूम जाता हूं, मैं ब्रश लेता हूं, मैं ब्रश करता हूं, मैं नहाता हूं, मैं शैम्पू करता हूं। जरूरी नहीं है कि आप इतना बोले। हाँ, अंग्रेजी सही करनी है तो आप प्रैक्टिस कीजिए, लेकिन कहीं पर अगर आपको daily routine बोलना है तो आप क्या बोलेंगे कि मैं बाथरूम में जाता हूं, मैं ब्रश लेता हूं, मैं फिर मैं पेस्ट निकालता हूं, पेस्ट को ब्रश पे डालता हूं। नहीं भाई, गेट फ्रेश, मैं फ्रेश हो जाता हूं, बस उस गेट फ्रेश में सब कुछ हो गया, एक्सप्लेन करने की जरूरत वहां पर नहीं है, ठीक है। नहीं तो कई लोग आप देखेंगे कि वो यहां तक बोलेंगे कि मैं कंघी लेता हूं और कंघी करता हूं बाल को। इतना आपको नहीं बोलना है। सामने जो आपको सुनना चाहता है ना उसके पास वक्त नहीं है, अगर आप इंटरव्यू वगैरह दे रहे हैं तो। और ऐसे डेली लाइफ में बोलना है तो आप हर एक एक्टिविटी बोलिए जो जो आप करते हैं, ताकि आपकी प्रैक्टिस हो सके। तो कहीं पर अगर प्रोफेशनली आपको ये बताना है daily routine, तो सुबह उठता हूं, फ्रेश होता हूं, बस। उसके बाद आप जो भी करते हैं तो आपका फॉर्मूला है कि आप खुद को आई बोलेंगे, वर्ब की फर्स्ट फॉर्म, उसके बाद आप जो करते हैं वो आपका ऑब्जेक्ट हो गया। अब रही बात कि इसके अंदर मैंने बस दो चार चीजें डाला है कि सुबह उठता हूँ, फ्रेश होता हूँ, चाय बनाता हूँ, नाश्ता करता हूँ, ऑफिस जाता हूँ, 8 घंटे काम करता हूँ ऑफिस में, फिर ऑफिस को मान लो 6 बजे मैं ऑफिस को छोड़ता हूँ, उसके बाद मैं घर पहुंचता हूँ, फिर रेस्ट करता हूँ कुछ देर, फिर डिनर खाता हूँ, टीवी देखता हूँ और सो जाता हूँ। ये मैंने एक फेक रूटीन लिखी है, आपकी अपनी एक रूटीन होगी, जो भी आपकी रूटीन होगी वो इसी फॉर्मूले पर होगी, इसी यही स्ट्रक्चर होगा। आई बोलना है, उसके बाद आपको वर्ब की फर्स्ट फॉर्म लगानी है। तो अगर बोलना है कि मैं सुबह 6 बजे उठता हूं तो कैसे बोलेंगे कि I get up at six o'clock in the morning. अब जब आप एक सेंटेंस से दूसरे सेंटेंस पे स्विच करेंगे उस वक्त आपको कनेक्टर्स लगाने पड़ते हैं। जैसे अगर आपके मन में चल रहा है उसके बाद, तो आप लगाएंगे आफ्टर that, आफ्टर that.
बार बार आफ्टर दैट बोलेंगे तो सुनने में बुरा लगेगा, तो बार बार नहीं बोलना है। फिर आप कभी देन बोल दीजिए। देन का मतलब होता है फिर। जैसे कि आपने बोला कि मैं सुबह उठता हूँ, फ्रेश होता हूँ, उसके बाद मैं नाश्ता करता हूँ, फिर मैं तैयार होता हूँ, तो ऐसे करके आप बोलेंगे। तो उसके बाद है तो आफ्टर दैट, फिर वाली फीलिंग आ रही है तो देन। कहीं पर आप सीधा बोलते हैं और, तो आप एंड बोलेंगे। कहीं पर आपको बोलना होता है कि खाने के बाद, सोने के, सॉरी बाद कह रहा हूँ, सोने के बाद नहीं, खाने के बाद, चाय पीने के बाद, तो आप आफ्टर के साथ वर्ब में आईएनजी का इस्तेमाल करेंगे। जैसे कि खाने के बाद आफ्टर ईटिंग, चाय पीने के बाद आफ्टर टेकिंग टी। फिर आता है कि खाते समय, सोते समय, पढ़ते समय, अगर ऐसा बोलना है तो वाइल लगाएंगे और वर्ब में आईएनजी लगाएंगे। खाते समय वाइल ईटिंग। तो इसका आप इस्तेमाल बीच-बीच में कर सकते हैं। अगर आपको बोलना है कि कुछ भी करने से पहले, कुछ भी करने से पहले, तो आप यहां पर बिफोर लगा लीजिए, बिफोर बोलिए और बिफोर के बाद वर्ब में आईएनजी। जैसे आपने बोला कि खाने से पहले, तो बिफोर ईटिंग। तो ये कनेक्टर्स आप लगाएंगे गाइस। अब यहां जो लिखा है मैं उसे बोल करके दिखाता हूं कि अगर ये मैं हूं तो मैं खुद को आई बोलूंगा कि I get up at six o'clock in the morning, after that I get fresh and take tea, then I take breakfast, after taking breakfast I go to office and I work there for eight hours. After that I leave the office at 6 p.m. Then I reach home. After reaching home, I take a rest for some time. Then I take dinner. After that, I watch TV for some time and finally I go to bed and sleep. हो गया ये? तो इस तरीके से आपको प्रैक्टिस करनी है। तो आप अपनी DAILY ROUTINE जो जो करते हैं उसको सोचिए और ये फॉर्मूला लगाइए और बीच में जितने कनेक्टर्स हैं लगा करके देखिए। ये तो हो गया कि आप अपने बारे में कैसे बोलेंगे। अब आपको मान लो अपने भाई के बारे में बोलना है, बहन के बारे में बोलना है, तो अगर वो थर्ड पर्सन में सिंगुलर है, अगर आप अपने बहन के बारे में, भाई के बारे में कह रहे हो और सिर्फ बहन के बारे में, यानी कि एक, एक ही बहन है, दो नहीं, एक भाई है तो एक ही भाई है, बेटा है तो एक ही बेटा, बेटी है तो एक ही बेटी, अगर एक को एट ए टाइम उठा रहे हैं तो थर्ड पर्सन सिंगुलर है, और सिंगुलर है तो उसके लिए फॉर्मूला क्या चलेगा? सब्जेक्ट होगा, जो वर्ब है उसमें एस या ईएस लगा होगा, फिर ऑब्जेक्ट होगा। तो जहां पर गेटअप आप अपने लिए गेटअप बोलते थे तो थर्ड पर्सन सिंगुलर के लिए आपको गेट्स अप बोलना होगा। जहां पर आप गेट फ्रेश बोलते थे वहां गेट्स फ्रेश बोलना होगा। जहां आप गो बोलते थे वहां गोज बोलना होगा। ये ख्याल रखना है। अगर वो थर्ड पर्सन प्लूरल है, मान लो कि आपका एक बेटा है और बेटी है, या दो बेटे हैं या दो बेटियां हैं और दोनों एक ही टाइम पे उठते हैं, तो अगर जो जो रूटीन दोनों की मिलती है तो फिर आप क्या बोलेंगे? उनको आप दे बोलेंगे कि दे गेट अप। तो अगर वो प्लूरल है तो फिर ये वाला फॉर्मूला चलेगा, वर्ब की फर्स्ट फॉर्म लगेगी। अगर वो थर्ड पर्सन सिंगुलर है तभी आप एस या ईएस लगाएंगे। समझ गए आप? चलिए, तो ये लड़की है, ये सुबह उठती है, फ्रेश होती है, चाय बनाती है, चाय पीती है, उसके बाद ये नाश्ता करती है, फिर कॉलेज जाती है, सारे लेक्चर्स अटेंड करती है कॉलेज में, उसके बाद ये पाँच बजे घर वापस आती है और रेस्ट करती है कुछ देर, उसके बाद ये डिनर लेती है, टीवी देखती है और सो जाती है। अब इसके बारे में मुझे बोलना है, ये लड़की कोई भी है, मान लो ये मेरी पड़ोसन है, कोई भी है, तो मैं क्या बोलूंगा? इसका जो भी नाम है तो नाम लो, नहीं तो मैं फिर शी करके बाद में बोलना पड़ेगा कि she gets up. अब एस लगा रहा हूं कि she gets up at six o'clock in the morning, after that she gets fresh and makes tea, after making tea she takes tea, then she takes breakfast and after that she goes to college and attends all the lectures in the college. After that she comes back home at 5 p.m. Then she takes a rest for some time. Then she makes dinner and after making dinner she watches TV for some time. Then she takes dinner and finally goes to bed and sleeps. समझ में आया? तो अब आपको करना क्या है कि आपको अपनी रूटीन को बार बार, एक बार, दो बार, पांच बार, जब तक आप बिल्कुल बिल्कुल फ्लुएंट ना हो जाए, आपको बार बार बोलनी है। आप मंडे से लेकर के फ्राइडे तक कुछ और करते होंगे, हो सकता है सैटरडे संडे थोड़ा सा बदल जाता होगा, तो आप अपनी ऐसे सुनाना कि my Sunday routine, my Monday to Friday routine, ऐसे करके आप सुनाएंगे। आप ऐसे भी कर सकते हैं कि अच्छा मैं ऑफिस से आता हूं तब मैं क्या क्या करता हूं। तो आपको या तो सुबह से शाम पूरे दिन की रूटीन सुनाने की प्रैक्टिस करनी है, ये तो करे करे, इसके बाद आप चाहे तो ऑफिस के अंदर आप क्या क्या करते हैं, ऑफिस से छूटने के बाद जब आप घर आते हैं उसके बाद आप क्या क्या करते हैं, थोड़ा थोड़ा भी आप दिखा सकते हैं। फॉर्मूला आपका यही होगा गाइस, क्लियर है? फिर आप अपने किसी फैमिली मेंबर्स के बारे में ट्राई कीजिए कि चलो यार पापा की रूटीन बोल करके देखते हैं, मम्मी की रूटीन बोल करके देखते हैं, फिर ये फॉर्मूला होगा। अकेले प्रैक्टिस कीजिए, आप कहीं भी खड़े हो जाइए, बैठ जाइए या टहलिए और बोलते रहिए कि you know my father gets up around six o'clock in the morning, after that he gets fresh, then he goes to market and purchases milk packets, after that he comes back home, then he gives milk packet to my mother, my mother makes tea, then my mother gives tea to my father, my father takes tea, and after taking tea my father starts reading newspaper. ऐसे कर करके आप प्रैक्टिस करेंगे, क्योंकि किसकी क्या रूटीन है वो मुझे तो पता नहीं होगा, मैं बस एक तरीका बता सकता हूं। तो आप इस फॉर्मूले पर बैठाएं और बोलने के लिए प्रैक्टिस करें। एनी प्रॉब्लम गाइस? तो ये बहुत जरूरी होता है daily routine बोलना। एक कई बार ऐसा होता है कि बड़े बड़े कंपनी में आप इंटरव्यू के लिए जाते हैं तो छोटा सा इंटरव्यू ले लेते हैं, कुछ पूछते हैं कि अच्छा बताओ अपने मम्मी के बारे में बताओ, daily routine बताओ, तो बंदा फंस जाता है कि माय मदर गेट्स अप होगा कि गेटअप होगा। तो ख्याल रखना है आपको। और ये आपका प्रेजेंट इंडेफिनिट के अंदर आएगा daily routine. अगर कोई आपसे कहता है कि आपने कल क्या किया वो बताओ, वो पास्ट इंडेफिनिट के अंदर आएगा। या कोई ऐसे बोले आपसे शाम को मिल रहा है, शाम को, और कह रहा है कि अच्छा यार आज पूरे दिन क्या किया, तो बेशक वो आज कह रहा है, तो आज पूरे दिन क्या किया यानी कि बीता हुआ पूछ रहा है। तो daily routine का मतलब होता है कि जो हर रोज कॉमन होता है, आप हर रोज छह बजे उठते हैं, आप हर रोज ऑफिस जाते हैं, वो आपका रूटीन है। लेकिन कोई बोले कि अच्छा बेटा आज क्या किया बता, तो आज जो किया वो पास्ट है। हो सकता है आज आपने किसी को चाटा मारा, रोज आप चाटा नहीं मारते। तो daily routine का मतलब है जो रोज घटित होता है आपके साथ। कोई बोले कि अच्छा संडे संडे क्या करता है, तो जो आप संडे संडे करते हो, हर संडे वही करते हो, वो बोलना है। तो अगर कोई बीता हुआ पूछे ना कि अच्छा रात को पूछे कि अच्छा आज पूरे दिन क्या किया, तो आप सेकेंड फॉर्म में बताएंगे, वर्ब की सेकेंड फॉर्म होगी। और अगर कोई बोले कि अच्छा daily routine सुना, यानी कि जो तू रोज ही करता है, वो वर्ब की फर्स्ट फॉर्म, और थर्ड पर्सन सिंगुलर के लिए बोलना है तो वर्ब की फर्स्ट फॉर्म में एस या ईएस लगाएंगे। इसका ख्याल रखिएगा दोस्तों, ठीक है जी। तो बस आज के लिए इतना ही दोस्तों, आप प्रैक्टिस कीजिए, मिलते हैं अगले वीडियो में। Till then take care, keep practicing and have fun. अगर आप चाहें तो इसका एक स्क्रीनशॉट ले सकते हैं फ्रेंड्स। Thank you guys.